नमस्कार, मध्य प्रदेश की ताजा और बड़ी खबरें रोजाना देखने के लिए हमारे चैनल kamal guru को सब्सक्राइब जरूर करें और साथ में बेल आइकन को दबाएं। आप मध्य प्रदेश के किस जिले से इस न्यूज को देख रहे हैं, कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। आइए देखते हैं मध्य प्रदेश से आज दोपहर की बड़ी खबरें।
इंदिरा सागर डैम के 12 गेट खोले गए। आपको बता दें, मध्य प्रदेश में बारिश का स्ट्रॉन्ग सिस्टम सोमवार को भी एक्टिव रहेगा। मालवा, निमाड़ यानी इंदौर, उज्जैन संभाग के जिलों में भारी बारिश का अलर्ट है। इंदिरा सागर परियोजना के 12 गेट खोले गए हैं। भोपाल के भदभदा डैम का एक और कालियासोत डैम के 2 गेट खोले गए हैं। रविवार को भदभदा के 3 और कालियासोत डैम के 6 गेट खोले गए थे। मौसम विभाग के अनुसार अगले 24 घंटों के अंदर अलीराजपुर, झाबुआ और धार में भारी से अति भारी बारिश हो सकती है। वहीं 8 इंच तक पानी गिर सकता है। बड़वानी, इंदौर, रतलाम, उज्जैन, देवास, मंदसौर, भिंड, मुरैना, सिंगरौली, मऊगंज, सीधी, पन्ना और छतरपुर में भारी बारिश का अलर्ट है। बाकी जिलों में हल्की बारिश और गरज चमक की स्थिति बनी रहेगी। इससे पहले रविवार को पूरे प्रदेश में तेज बारिश का दौर बना रहा। 21 जिलों में पानी गिरा। भोपाल में तो सड़कों पर बोट चलाना पड़ी, जबकि कई डैम और तालाब ओवरफ्लो हो गए। नदियां भी उफान पर रही, कई जगह लोग भी पानी में फंस गए। 10 गायों से ज़्यादा पालने वालों को अनुदान देगी सरकार। आपको बता दें, राज्य सरकार गौ पालकों को बढ़ावा देगी। 10 गायों से ज़्यादा लालन पालन करने वाले गौ पालकों को अनुदान दिया जाएगा, उनसे दूध खरीदा जाएगा। कांजी हाउस बंद करेंगे और सरकार गौशालाएं खुली। गाय के दूध उत्पादन पर सरकार बोनस देगी। मुख्यमंत्री डॉक्टर mohan yadav रविवार को धार जिले के अमझेरा में जन्माष्टमी के अवसर पर श्री कृष्ण पर्व आयोजन को संबोधित कर रहे थे। उन्होंने कहा कि उज्जैन में महाकाल लोक की तरह अमझेरा को भी विकसित किया जाएगा। अमझेरा को तीर्थ नगरी के रूप में विकसित किया जाएगा, जहां जहां भगवान श्री कृष्ण और श्री राम के पद चिन्ह उन्हें सरकार तीर्थ स्थल के रूप में विकसित करेगी। उन्होंने कहा कि उज्जैन के संदीपनी आश्रम से शिक्षा जाना पाव में भगवान परशुराम से सुदर्शन चक्र प्राप्त कर और अमझेरा में रुक्मणी वरण कर शौर्य का प्रदर्शन करने वाले भगवान श्री कृष्ण का दिव्य जीवन अनुकरणीय है। राज्य सरकार इन क्षेत्रों को विकास के विशेष कार्य करने का निर्णय लिया है। मुख्यमंत्री ने मटकी फोड़ कार्यक्रम में भी हिस्सा लिया। नवंबर से शुरू होगी पुलिस भर्ती, अगले वर्ष ही मिल पाएंगे 500 उप निरीक्षक। आपको बता दें, प्रदेश पुलिस में उप निरीक्षकों के लगभग 500 पदों पर भर्ती की जानी है, लेकिन अभी तक शासन से भर्ती नियम ही तैयार नहीं हो पाए हैं। अब सितंबर से आरक्षकों की भर्ती के लिए शारीरिक दक्षता परीक्षा प्रारंभ होने जा रही है, जो 2 माह चलेगी। इस दौरान उप निरीक्षकों की भर्ती प्रक्रिया शुरू होने का असर नहीं है, क्योंकि दोनों में पुलिस मुख्यालय का अमला लगेगा। इस कारण उप निरीक्षकों की भर्ती नवंबर या दिसंबर में ही प्रारंभ करने की तैयारी है। भर्ती प्रक्रिया पूरी होने में 5 से 6 माह लग जाते हैं। इस तरह इस वर्ष अंत तक भर्ती प्रक्रिया शुरू हो जाती है तो वर्ष 2025 में जून तक उप निरीक्षकों की नियुक्ति हो पाएगी।
तालाब बनाने पर मिल रही है 1 लाख रुपए की सब्सिडी। आपको बता दें, किसानों को फसलों के सिंचाई कार्य में पानी की उपलब्धता बनाए रखने और वर्षा जल का संचय करने के लिए खेत में तालाब बनाने के लिए सब्सिडी दी जा रही है। किसानों को यह सब्सिडी प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना के तहत संचालित राज्य योजना बलराम तालाब योजना के तहत दी जाएगी। इस योजना के तहत किसानों को तालाब निर्माण के लिए अधिकतम 1 लाख रुपए की सब्सिडी प्रदान की जाएगी। राज्य के जो किसान इस योजना के तहत अपने खेत में तालाब बनवाना चाहते हैं वे इस योजना के तहत आवेदन करके इसका लाभ उठा सकते हैं। राज्य सरकार ने भी किसानों से योजना का अधिक से अधिक लाभ उठाने का अनुरोध किया है। प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना के अंतर्गत संचालित बलराम तालाब योजना के तहत सामान्य वर्ग के किसानों को तालाब निर्माण के लिए लागत का 40% या अधिकतम 80,000 रुपए की सब्सिडी दी जाएगी। इसी तरह लघु एवं सीमांत किसानों को भी लागत का 50% की अधिकतम 80,000 रुपए का अनुदान दिया जाएगा। अनुसूचित जाति या अनुसूचित जनजाति वर्ग के किसानों की लागत का 75% या अधिकतम 1 लाख रुपए की सब्सिडी दी जाएगी। किसान स्वयं तालाब खोद सकते हैं या मजदूरों मशीनों का उपयोग करके तालाब खोद सकते हैं। पीएम फसल बीमा योजना का लाभ उठाए किसान अब 31 अगस्त तक कर सकते हैं आवेदन। आपको बता दें, केंद्र सरकार ने किसानों को खुशखबरी दी है। दरअसल केंद्र सरकार ने 6 राज्यों के किसानों के लिए खरीफ फसलों का बीमा कराने की अंतिम तारीख 31 अगस्त 2024 तक बढ़ा दी है। किसान अपनी फसल का बीमा कराकर अपनी फसल को आपदा, बाढ़ और सूखा से हुए आर्थिक नुकसान की भरपाई कर सकते हैं। केंद्र सरकार ने त्रिपुरा, असम समेत 6 राज्यों के लिए पीएम फसल बीमा योजना के लिए आवेदन की लास्ट डेट बढ़ा दी है। अब किसान 31 अगस्त तक पीएम फसल बीमा योजना के लिए आवेदन कर सकते हैं। फसल बीमा योजना से किसानों को काफ़ी लाभ मिलता है। इस योजना के तहत किसान स्वेच्छा से कम प्रीमियम देकर अपनी फसल बीमा करा सकते हैं। इसके बाद किसी भी नुकसान की स्थिति में किसानों को बीमा राशि मिल जाएगी। अभी तक इस योजना के लिए 8 करोड़ 70 लाख से अधिक किसानों ने आवेदन किया है। अब 14 सितंबर तक करा सकेंगे फ्री आधार अपडेट। आपको बता दें, आधार कार्ड आज के समय में हमारे लिए एक अहम दस्तावेज बन गया। दरअसल इसकी आवश्यकता लगभग हमें हर क्षेत्र में महसूस होती है। यदि हम बैंक में खाता खोलने की बात करें या फिर सिम कार्ड खरीदने की, दरअसल आज के समय में हर सरकारी योजनाओं का लाभ उठाने के लिए भी हमें आधार कार्ड की जरूरत लगती है। दरअसल कई बार हमें इस आधार कार्ड में दर्ज जानकारी को अपडेट करना भी जरूरी हो जाता है। वही इन अपडेट्स के लिए लोगों को एक निश्चित शुल्क अदा करना पड़ता है। लेकिन अब UIDAI ने एक नई सुविधा की शुरुआत की है, यानी अब इसके तहत आप अपने आधार कार्ड को बिना किसी शुल्क के भी अपडेट कर पाएंगे। ऐसे में आपको हम बता दें, इस सुविधा का लाभ उठाने के लिए आपको आपके पास सिर्फ 14 सितंबर 2024 तक का ही समय है। ये खबर उन लोगों के लिए बड़ी राहत लेकर आई है जिनके आधार कार्ड 10 साल से अधिक पुराने हो चुके हैं और जिन्हें अपने कार्ड में आवश्यक बदलाव करने की जरूरत है। अगली किस्त से पहले किसान पूरा कर ले ये काम, वरना अटक सकते हैं 2000 रुपये। जानिए कब तक आएगी पीएम किसान सम्मान निधि योजना की 18वीं किस्त। आपको बता दें, पीएम किसान सम्मान निधि योजना के लाभार्थियों के लिए काम की खबर है। अभी तक योजना की 17वीं किस्त जारी हो चुकी है और अब 18वीं किस्त का इंतजार है। ध्यान रहे, 18वीं किस्त का लाभ केवल उन्हीं किसानों को मिलेगा जिन्होंने eKYC की प्रक्रिया पूरी कर ली है। इसके अलावा जमीन की जानकारी और दस्तावेजों को अपडेट करवा ले। गलत या अधूरी जानकारी के कारण अगली किस्त की राशि अटक सकती है। सबसे अहम बात, आवेदन करते समय किसी प्रकार की गलत जानकारी दर्ज हो गई है तो भी लाभ नहीं मिलेगा। ऐसे में जल्द सब कुछ ठीक करा ले। जिन किसानों ने योजना में रजिस्ट्रेशन कराते समय कोई गलत जानकारी दर्ज की थी उन्हें भी अगली किस्त का लाभ नहीं मिलेगा। इस योजना से जुड़े किसी भी अपडेट या जानकारी के लिए पीएम किसान की आधिकारिक वेबसाइट पर नियमित रूप से चेक करते रहे। त्योहारों के बाद जारी होगी 18वीं किस्त। पीएम किसान योजना के नियमानुसार पहली किस्त अप्रैल जुलाई के बीच, दूसरी किस्त अगस्त से नवंबर के बीच और तीसरी किस्त दिसंबर से मार्च के बीच जारी की जाती है। 18 जून को पीएम मोदी ने 17वीं किस्त के लिए 20,000 करोड़ रुपए से अधिक की राशि 9 करोड़ से ज्यादा किसानों खातों में जारी की है और अब अगली किस्त अक्टूबर नवंबर में जारी होने की संभावना। हालांकि तारीख को लेकर अभी तक कोई आधिकारिक पुष्टि नहीं आई है। महाराष्ट्र सरकार ने यूनिफाइड पेंशन स्कीम को मंजूरी दी। आपको बता दें, महाराष्ट्र सरकार ने राज्य में यूनिफाइड पेंशन स्कीम लागू करने का ऐलान किया है। 2 दिन पहले 24 अगस्त को केंद्र सरकार ने न्यू पेंशन स्कीम में सुधार कर यूपीएस लेकर आई थी। यूपीएस 1 अप्रैल 2025 से लागू हुई। केंद्र सरकार ने कहा था कि राज्य सरकार चाहे तो वे भी इसे अपना सकती है, जिसके बाद महाराष्ट्र की शिंदे सरकार ने रविवार को इसकी मंजूरी दे दी। केंद्र के इस योजना को अपने राज्य में लागू करने वाला महाराष्ट्र पहला राज्य बन गया है। महाराष्ट्र मंत्रिमंडल के फैसले के अनुसार यूपीएस इस साल मार्च से प्रभावी होगी और राज्य सरकार के सभी कर्मचारियों को इसका फायदा मिलेगा। महाराष्ट्र विधानसभा का कार्यकाल नवंबर में समाप्त हो रहा है और अक्टूबर नवंबर में चुनाव होने की संभावना है। आज जन्माष्टमी पर सोना खरीदना है, ये है आज 10 ग्राम सोने का ताजा भाव। आपको बता दें, आज जन्माष्टमी को सोना या चांदी खरीदने की सोच रहे हैं तो पहले 26 अगस्त का ताजा भाव जान ले। आज सोमवार को सोने और चांदी के दाम में फिर बदलाव आया है। आज सोने के रेट कोई ज़्यादा बदलाव नहीं हुआ है, लेकिन चांदी के भाव में 100 रुपये गिरावट आई है। लेकिन नई कीमतों के बाद सोने का भाव 73,000 और चांदी के रेट 88,000 रुपये के पार पहुँच गए हैं। आज सोमवार को सराफा बाजार द्वारा जारी सोने चांदी की नई कीमतों के मुताबिक आज 26 अगस्त 2024 को 22 कैरेट सोने के दाम 67,100 रुपये, 24 कैरेट के दाम 73,190 रुपये और 18 ग्राम के 54,900 रुपये पर ट्रेंड कर रहा है। 1 किलो चांदी का भाव 87,900 रुपये चल रहा है। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने मित्रों में शेयर जरूर कीजिएगा।